आज हम लोग एक्सरसाइज 1.1 के दूसरे प्रश्न को देखने जा रहे हैं। आ, दूसरा प्रश्न जो है 1.1 का वो इस प्रकार का है कि दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक, खूब अच्छी तरह आप इसको पढ़ते हुए समझना है कि दर्शाना है कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक जो है वह सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। तो हमारा प्रश्न यह है कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक जो होता है वह सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है, यह दर्शा देना है। तो इसे कैसे दर्शाएंगे, तो चलिए हम देखते हैं बोर्ड पे और अपना ध्यान देखिए दीजिए। सबसे पहले हम सॉल्यूशन लिखने के बाद इसको मान लेंगे कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक कोई मान लेंगे, कोई संख्या मान लेंगे, जैसे ए मान लेते हैं। जैसे माना कि कोई धनात्मक पूर्णांक ए है, हम यहाँ अभी विषम नहीं मान रहे हैं, सिर्फ धनात्मक पूर्णांक मान लेना है और विषम का कॉन्सेप्ट हम आगे की तरफ देखेंगे कि कैसे हम इसे सिद्ध सिद्ध कर पा रहे हैं। तो सबसे पहले अगर इस प्रकार का कोई भी प्रश्न आपके सामने आता है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मान लेना है कि कोई धनात्मक पूर्णांक जो है एक्स वाई जेड या ए बी सी में से कोई भी चीज मान लेते हैं। हमने यहाँ पे ए मान लिया। अब यहाँ पे भाजक जो होगा डिवाइडर वो क्या होगा, तो यहाँ पे हम ये देख रहे हैं इस टाइप का हो रहा है। तो यहाँ पे ये जो आ, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका में हमने पिछले प्रश्न में भी देखा था कि ये जो होता है यह भाजक होता है, ये भागफल होता है और ये शेषफल होता है। तो यह अगर धनात्मक पूर्णांक ए मान लिया, मैंने मान लिया कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक ए है, ए जो होता है वह भाज्य का काम करेगा, तो इस इस रूप का होगा। तो जब जब यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से इस रूप का होगा तो यहाँ पे सिक्स जो आप दिखाई दे रहा है वो भाजक का काम करेगा। तो हम यहाँ पे भाजक को भी मानते जा रहे हैं कि यहाँ पे भाजक सिक्स है, भागफल क्यू है और शेषफल रिमाइंडर आर है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से क्या हो पाएगा, यहाँ पे हमने धनात्मक पूर्णांक ए माना था, तो ए जो होता है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से क्या हो जाएगा, सिक्स क्यू प्लस आर हो जाएगा। आपने उस फॉर्मूला को याद किया होगा या आपके दिमाग में होगा तो आप याद करेंगे कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर होता था। ये यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, जहां से ए जो होता है वह भाज्य का काम करता है और बी भाजक का काम करता है और क्यू जो होता है वह भागफल और आर रिमाइंडर अर्थात शेषफल का काम करता है। तो मैंने इसी आधार पर इसको सजा लिया। इसमें आपको भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा होगा जहां तक मैं समझ रहा हूं। ए भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल, तो ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर, जहां आर का मान क्या हो सकता है तो zero one two three four five हो सकता है, फाइव से ज्यादा नहीं हो सकता है, क्योंकि शेषफल का मान जो होता है वह हमेशा भाजक से कम होता है। तो भाजक यहाँ पे सिक्स है तो रिमाइंडर जो होगा हमेशा वह उससे एक कम होता है, अर्थात जीरो से लेकर पांच तक का होगा। तो ए अर्थात उस धनात्मक पूर्णांक का संभावित मान क्या हो सकता है, जब हम यूक्लिड विभाजन फॉर्म में लिखेंगे तो आप देखेंगे कि अगर रिमाइंडर जीरो ले ले तो क्या हो जाएगा, सिक्स क्यू प्लस जीरो तो सिक्स क्यू हो जाएगा। तो सिक्स क्यू जो होगा एक ऐसी संख्या होगी, आपको पता होगा कि सिक्स जो होता है अगर उसका कोई मल्टीप्लीकेशन है तो वह संख्या सम होगा, इवन नंबर होगा, क्योंकि सिक्स जो होता है वह टू से डिविजिबल है, डिवाइड हो सकता है। तो यह जो होता है एक भाज्य संख्या है, उसमें दो से भाग, आ, इसमें दो से भाग लग सकता है। तो यह जो होता है यह एक सम संख्या होगा। फिर ए का मान आगे क्या होगा, जब हम रिमाइंडर एक रखते हैं तो सिक्स क्यू प्लस वन हो जाएगा। तो यहाँ पे सिक्स क्यू प्लस वन जो होगा, अब सिक्स क्यू प्लस वन जो होगा वह क्या होगा, यह विषम संख्या होगा। कैसे होगा, तो सिक्स का गुना सम होता है, अगर उसमें कोई एक संख्या जोड़ दिया जाता है तो विषम होता है। जैसे आप कोई भी संख्या ले लें और भागफल कोई मान ले, मान लीजिए सिक्स का आपने दो बार क्यू दो मान मान भागफल आपको दो बार में कोई संख्या कट रही है तो छह दूना बारह, अगर उसमें एक रिमाइंडर जोड़ दिया जाए तो वह संख्या छह दूना बारह एक तेरह हो जाएगा। तेरह जो होगा वो ए का मान होगा और यहाँ पर ए जो होगा वो विषम संख्या हो जाएगा, क्योंकि तेरह जो होता है वह दो से भाग नहीं लगता है। तो इस प्रकार यह विषम संख्या होगा। उसी प्रकार अगर रिमाइंडर दो रखें तो यह six Q plus two form में होगा और यह सम संख्या होगा, क्योंकि यह तो आपको पता है कि यह सम है, इसमें फिर सम संख्या में दो जोड़ेंगे तो भी सम हो जाएगा। तो इस प्रकार फिर आगे की तरफ देखते हैं तो यह सिक्स क्यू प्लस थ्री जो होता है वह विषम संख्या का काम करेगा जब तीन हम रिमाइंडर रखते हैं, और यह सम है और यह विषम है, सम विषम जो होता है वो विषम हो जाता है। और फिर आगे देखेंगे तो सम हो जाएगा और इस रूप में करेंगे तो विषम हो जाएगा। यहाँ पे हम सारे रिमाइंडरों को रख के यहाँ पे हमने इस बात का पता लगा लिया कि इसमें कौन सम है और कौन विषम है आसानी से। तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक विषम जो होगा वो किस फॉर्म में हो रहा है, तो इस फॉर्म में हो रहा है, इस फॉर्म में हो रहा है और इस फॉर्म में हो रहा है। तो हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं और यह पूरी तरह दावे के साथ कह सकते हैं कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक, धनात्मक विषम पूर्णांक six Q one, six Q plus one, six Q plus three या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में से किसी एक रूप में लिखा जा सकता है। तो अगर आपको यह समझने में कोई दिक्कत हो तो हमें कमेंट करके आप जरूर बताएंगे। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखेंगे। जो हमारा नेक्स्ट प्रश्न है वह तीन नंबर का है। अब हम प्रश्न तीन को देखने जा रहे हैं और प्रश्न तीन जो है वह कह रहा है कि किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को यदि 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है तो दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या होगी जिसमें दोनों मार्च कर सकते हैं। तो जब भी अधिकतम संख्या की बात की जाएगी तो यह एचसीएफ की बात हो जाती है और यहाँ पे हम एचसीएफ निकालेंगे। हम एचसीएफ निकालने की तरीकों के बारे में पहले से भी पढ़ते आ रहे हैं। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के माध्यम से इसे हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। 616 is greater than 32, 616 जो है वो बड़ा है 32 से। पहला चरण लिखने के बाद हमें यहाँ पे ए आइडेंटिफाई करना होता है कि ए क्या है, बी क्या है। उसके बाद प्रमेयिका से यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के द्वारा ए बराबर बी क्यू प्लस आर लिखने के बाद हम इसे सजा देंगे six sixteen equal to thirty two into nineteen plus eight. इस प्रकार यहाँ पे रिमाइंडर जो है वो आठ बच जाता है, शेषफल आठ रहता है। तो फिर हम क्या करते हैं, इस भाजक बत्तीस को फिर, फिर से कटाते हैं आठ से और इसके बाद यहाँ पे रिमाइंडर जो होता है वह शून्य आ जाता है। इस प्रकार जब रिमाइंडर शून्य आ जाता है तो इसका अर्थ होता है हमारा एचसीएफ जो हो गया यहाँ पे आठ निकल गया। तो इस प्रकार इसका अधिकतम संख्या जो होगा वह आठ होगा। या हम इसे सिंपल एचसीएफ भाग विधि से भी निकाल सकते थे, जैसे बत्तीस को बत्तीस से हम भाग देते 616 में एचसीएफ निकालते तो सिंपली 19 से काटते और इस प्रकार यहाँ पे आठ बचता, फिर आठ को हम बत्तीस से काट देते, आठ से बत्तीस को तो आठ चौके बत्तीस कट जाता और यहाँ पे आठ जो होता है वो एचसीएफ हो जाता, जो अधिकतम संख्या को दिखाता है। इस प्रकार ये हमारा क्वेश्चन जो होता है सॉल्व होता है। इस प्रकार आगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे।